एक हम ब्लैंक फॉर्मेट बना लेंगे। ब्लैंक फॉर्मेट में ऑपरेटिंग एक्टिविटी के तीन हेडिंग लिख लिए और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का यहाँ आ गया, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में क्या आएगा और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। और हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि पहले मैं यहाँ का ऐड वाला कॉलम देख लूं फिर लेस वाला। और इसके अंदर सबसे टॉप पे क्या आता है हमारा नेट प्रॉफिट, ये भी मैं लिख लेता हूं जो भी आएगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपके बुक में है, वही क्वेश्चन मैं ट्राई करता हूं, तो देखना इस फॉर्मेट के बाद कितनी जल्दी आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45, जिसके अंदर तीनों एक्टिविटी करेंगे हम, ऑपरेटिंग एक्टिविटी भी और फाइनेंसिंग एक्टिविटी भी। हाँ जी दिखाइए आप एक बार बुक, पीछे से ले लो एक बुक। 45 देखो, मैंने ब्लैंक फॉर्मेट, नोटिंग कोई मत करना, पहले समझ लो। ब्लैंक फॉर्मेट बना लिया। सबसे पहले है शेयर कैपिटल। एक एक करके मैं सीक्वेंस से लेके चलूंगा, मैं कभी भी ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूंगा कि मैं पहले ऑपरेटिंग एक्टिविटी कंप्लीट करूं फिर मैं जाऊंगा इन्वेस्टिंग पे, वो गलती नहीं करने वाला। मेरे पास सबसे पहले शेयर कैपिटल है, शेयर कैपिटल का मैंने पहले ही फॉर्मेट बना लिया, फाइनेंसिंग का यहां आ जाएगा। इंक्रीज हो रहा है देखो 2 लाख का, तो मैं यहां लिखूंगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में शेयर कैपिटल 2 लाख रुपए। मैं ये नहीं सोच रहा कि कहां जाएगा, मैं सीक्वेंस से चलूंगा इसके अंदर। इसके बाद है reserve and surplus, note number 1, profit है 2 लाख का, ये आ गया ऑपरेटिंग में। इसके बाद नंबर 3 लॉन्ग टर्म बोरोइंग, कुछ नोट वगैरह नहीं दे रखा, रेट भी नहीं दे रखा, तो इंटरेस्ट का भी कोई काम नहीं है। सिंपल देख रहे हैं बढ़ रहा है घट, घट रहा है, बढ़ रहा है, ये कितने बढ़ गए लॉन्ग टर्म 1,40,000। सिंपल तरीके से लेके चलना है। ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल हमारा वर्किंग कैपिटल का पार्ट होता है, तो ट्रेड पेबल आ जाएगा यहां पे माइनस ट्रेड पेबल कितने का, 50,000 रुपए। ट्रेड पेबल का शॉर्ट टर्म प्रोविजन टैक्स है ये, एडजस्टमेंट होता तो अकाउंट बना लेता भाई, एडजस्टमेंट तो दिया ही नहीं, तो मैं करंट ईयर का ऐड प्रीवियस ईयर का माइनस, तो provision for tax current year का देखो 1 लाख है इस वाले कॉलम में, और इसके बाद लेस कर देते हैं प्रोविजन फॉर टैक्स पेड कितने का, 1,54,000, ये माइनस होता है।
ये लो, मैं सीक्वेंस से चलूँगा, मैं बीच में नहीं देखूँगा बिल्कुल भी। टेंजिबल एसेट, टेंजिबल एसेट्स में नोट नंबर टू देखते हैं। नोट नंबर टू में अरे एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन भी है, एडजस्टमेंट एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन का जो करा हुआ है वैसे करेंगे। अब एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन का एडजस्टमेंट में देखा जाए तो क्या दे रखा है और नीचे और एक और एडजस्टमेंट, तब तो हमें अकाउंट बना लेना चाहिए। मैंने बताया था इसमें अकाउंट बन भी सकता है और अकाउंट नहीं भी बन सकता, लेकिन जो फिलहाल सिचुएशन मुझे लग रहा है ना यहाँ पे, तो इसमें तो अकाउंट बना ही लेना ठीक रहेगा क्योंकि नीचे एडजस्टमेंट है। और आप इस एडजस्टमेंट को देखते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो वही रहेगा। बच्चे क्या करते हैं, बार बार उसी को पढ़ के घूरते रहते हैं एडजस्टमेंट को और कुछ नहीं करते। Simple machinery account, provision for depreciation account, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं मैं। अब देखने से कोई फायदा नहीं, बैलेंस बीडीसीडी लिख लो बस, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसका लिखूँगा मैं टू बैलेंस बीडी बीस लाख और इसका बाय बैलेंस सीडी कितने का है,
पच्चीस चालीस हजार।
पच्चीस पॉइंट फोर लाख। अब इसका बीडी कहां जाएगा, बाय बैलेंस बीडी कितने का, और टू साइड में आ जाएगा टू बैलेंस सीडी चार लाख। तो यहाँ पे मैंने कुछ कम वर्ड लिखा है तो उसके हिसाब से देख लेना, आप मैनेज कर लेना, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं सिर्फ इतना तो कर सकते हैं। अब हमारा काम स्टार्ट होगा। कहता है जी मैंने एक अड़तालीस हजार रुपए कॉस्टिंग का मशीनरी है, अड़तालीस हजार कॉस्टिंग का मशीनरी, डेप माइनस है क्या इसमें? कॉस्टिंग में नहीं होता, बुक वैल्यू में माइनस होता है। अड़तालीस, जिसके ऊपर डेप कितना लग चुका है बत्तीस, उसको बेच दिया बारह का, तो उसके ऊपर डेप जो बिका है उसका डेप है ना, उसका डेप यहाँ लिख देता हूँ मशीनरी अकाउंट कितने का, और ये इधर आ जाएगा बाय प्रोविजन फॉर बत्तीस हजार। अब इस पे प्रॉफिट लॉस काउंट कर लेते हैं। अड़तालीस हजार का था, बत्तीस हजार का डेप लग गया, बचा, और जिसको बेच दिया लॉस आ गया। समझ में आ रहा है कैसे आ गया चार का लॉस। अब बाय साइड में बैंक बारह हजार और बाय साइड में पी एंड एल से चार हजार, इसको टोटल कर लेंगे तो पच्चीस लाख अट्ठासी हजार और पच्चीस लाख, यहाँ बैलेंसिंग फिगर निकलेगा बैंक से परचेज पाँच लाख। यहाँ अगर मैं प्लस करता हूँ तो बत्तीस और चार लाख बत्तीस हजार चार लाख बत्तीस हजार माइनस तीन लाख तो एक lakh by depreciation P and L से करंट ईयर का। अब ट्रांसफर कर देते हैं। ट्रांसफर कैसे करेंगे देखते हैं। बैलेंस बीडीसीडी का तो कोई रोल नहीं है, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का नहीं। बैंक से क्या है ये सेल फिक्स एसेट्स बेचा है, कहां का पार्ट है? इन्वेस्टिंग का। तो add sale of machinery बारह हजार। प्रॉफिट एंड लॉस ऑपरेटिंग का पार्ट ऐड कर देंगे, loss on sale of machinery कितने का? अब ये तो यूज करना नहीं है, purchase less purchase of machinery कितने का? अट्ठासी हजार, माइनस में आ गया। ठीक है, इस अकाउंट, इस अकाउंट से क्या पिक करेंगे? डेप्रीसिएशन। करंट ईयर का डेप्रीसिएशन एक लाख, ये लो, ये खत्म हो गया अकाउंट। यानी एडजस्टमेंट किया तो सारे एडजस्टमेंट को देख के उसी टाइम फटाफट एंट्री करना है। ये खत्म हो गया। टेंजिबल के बाद इंटेंजिबल, इंटेंजिबल में है क्या? गुडविल, एक चौबीस से अस्सी, तो गुडविल घट गया कितने का? एक लाख चौवालीस हजार। चलो ये भी खत्म हो गया। करंट इन्वेस्टमेंट, करंट इन्वेस्टमेंट तो इसका पार्ट है ना। ओपनिंग बैलेंस क्या है? तीन लाख, ये लो तीन लाख लिख दिया। करंट इन्वेस्टमेंट के बाद आ जाओ इन्वेंट्री। इन्वेंट्री तो वर्किंग कैपिटल का पार्ट है, ये भी बढ़ रहा है तो माइनस होगा यहां पे स्टॉक सिक्सटीन थाउजेंड। इसके बाद क्या था? ट्रेड रिसीवेबल, ये भी माइनस, कितने डिफरेंस है? फिफ्टी फोर थाउजेंड। इसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट छह लाख चालीस हजार, ये लो मैं यहां लिख देता हूं छह लाख चालीस हजार। सारे इंफॉर्मेशन कंप्लीट। अब टोटलिंग का प्रोसेस जानना भी जरूरी है कि टोटल कैसे करेंगे। इसका टोटल यहां पे ले जाएंगे, इसको टोटल करते हैं, क्या आ गया? एक लाख अस्सी हजार, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, करो प्लस फटाफट, क्या आ गया?
तीन अस्सी, और ये आ गया पांच लाख। अब इसका टोटल करेंगे, एक लाख माइनस का टोटल तीन लाख नहीं चार लाख प्लस का। अब यहां पे आएगा, इसको लिखेंगे कैश फ्लो प्लस में आ गया फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी तीन लाख छह हजार। एक आंसर निकाल लिया, पुट कर देते हैं एक ही जगह पे तीन लाख छह हजार। ठीक है, बी पक्का टोटल कर लेते हैं। बी का टोटल करेंगे तो कैश मैंने बताया यूज्ड आता है from cash use from investing activity, बारह हजार माइनस कर दो तो पांच लाख, और वो भी माइनस में। अब बी पार्ट पे लिख देते हैं पांच लाख माइनस का। सी पार्ट का कर लेते हैं फटाफट से। कैश फ्लो आएगा फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी तीन लाख और तीन लाख, ये लो सी के जगह पे लिख देता हूं। यानी फॉर्मेट बना लोगे आप, करते जाओ, आपको पता ही नहीं चलेगा आपने इतना सारा काम कर दिया है। अगर धीरे धीरे करोगे तो लगेगा कि ये तो बहुत मुश्किल है, एक एक काम कर रहे हैं हम इसमें। इन सबको एडलेस करेंगे तो क्या आएगा, इसको ऐड कर देता हूं छह चार दस लाख चालीस हजार, इसको एडलेस करेंगे तो कितना आएगा सत्तर हजार, सत्तर हजार, और ये आ गया सत्तर हजार। अब जो बैलेंस आएगा क्लोजिंग बैलेंस ग्यारह लाख, नहीं सत्तर नहीं आएगा ये, देखो कैलकुलेट करके सत्तर ही आ रहा है, तो
पाँच
पांच लाख छिहत्तर हजार है ये।
वो तीन लाख छह हजार है ना।
हाँ तो तीन लाख छह हजार, तीन लाख चालीस हजार, तीन लाख छह छियालीस,
चौंतीस हजार लग रहा था।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक मिनट, ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है। अब बताओ इसका टोटल क्या आ रहा है,
चार छियालीस
इसको नहीं देखना आपको, इस ये तो अलग है, ये तो इसका पोर्शन है, आप सिर्फ इसका कैलकुलेशन बताएं, नीचे वाले का नहीं।
सत्तर हजार।
सत्तर हजार, सत्तर और दस तो कितने हो गए, ग्यारह लाख। ओपनिंग बैलेंस लिखा नहीं मैंने, छह चालीस, सात पचास है, गलत क्यों बता रहे हो फिर? सात और तीन दस लाख पचास, तो ग्यारह लाख बीस हजार। आंसर को वेरीफाई कैसे करें, क्लोजिंग बैलेंस देख लो दोनों का। तो क्लोजिंग बैलेंस किसका देखें, करंट इन्वेस्टमेंट का कितना है, चार लाख, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का, इनको टोटल कर लेते हैं, छह चार दस, ग्यारह लाख, यानी यही टोटल आपका मैच होगा, तो आंसर आपका ठीक है, अदरवाइज गलत है। करने का फिर से तरीका, एक पेज पे ऑपरेटिंग एक्टिविटी, दूसरे पेज पे दोनों एक्टिविटी और कैलकुलेशन, तीसरे पेज पे आपका बनेगा वर्किंग नोट। अब करें एक बार फटाफट नोट। छह नंबर का क्वेश्चन बिल्कुल सेम ऐसा ही आएगा आपके एग्जाम में।